सार आपके साथ जो कुछ भी हुआ उसके लिए पुलिस डिपार्टमेंट को बेहद अफसोस है मेरे लिए आसू मत बहाओ वो बोलो जिसके लिए आये हो अभी अभी एक कतल हुआ है सर किसे की मौत अब मेरे लिए खबर नहीं होती वो गून आपने किया है इस अच्छे काम के लिए तगमा लेकर आये हो नहीं हद कड़ी लेकर आया हूँ अगर आप अपना गुनाह कुबूल कर लें बहुत स्मार्ड लग रो इंस्पेक्टर मैंने फैसला किया है सर कि अपसे कोई भी गुनाह करके बच नहीं पाएगा चाहे वो कोई भी हो अपसे तुमारा फैसला है अपसे यानि पिछले तमाम गुनाहों को पुलिस डिपार्डमेंट ने ब्लाक मनी की तरह अज्जस कर लिया कि ये खंडर देख रहे हो हमारा घर था स्वर्क से सुन्दर एक परिवार था रेपताओं की तरह इंद्र धनूश के सातों रंगों में रंगी हुई एक खुबसुरा सिंद्धी थी ये ये कैसे शम्शान बना क्यूं बना कभी जानने की कोशिश किया है आज एक हतियारे की मौत पर हत कड़ी लेकर मेरे समने खड़े हो गए सर मेरे फर्ज ने आपका दिल दुखाया इसका मुझे बहुत दुख है सर आप मेरे आदर्श हैं जिस तिन मैंने ही वर्दी पहनी मैंने हमेशे एक ही सपना देखा कि मैं आप जिसे पुलिस अफसर बनूँ मेरे यकीन मानी सर मैं आपके बहुत काम आँगा जिन्दगी से लेकर मौत तक आप जरा सोचे सर कानून ने आपको अच्छा इंसान मानकर आपकी फासी की सजा माफ कर दी और आप बाहर निकल कर कतल करेंगे मेरी माफी में कानून का रहम नहीं मेरी माफी में मेरी बेकुनाई है मैं भी आपको चेतावनी देता हूँ सर के आज के बाद अगर गाय परिवार का कोई भी सदस से मारा गया तो आप जिल की सलाखों के पीछे होंगे खानूनी तोर पर करेक्ट बोलो अफिसर सिर्फ उनके मौत होने पर तुम मुझे ग्रिफ्तान नहीं कर सकते उनकी मौत में मेरा हाथ है उसका पक्का सबूत चाहिए तुम्हे आज के बाद कातिल की तलाश नहीं करना सबूत की तलाश करना क्योंके कातिल तो हर हालत में मैं ही हूँ जाओ आज की तुमारे ड्यूटी खत्म हो गए जाओ आज की तुमारे ड्यूटी खत्म हो क्योंके कातिल हो है क्योंके की तो है आज की तुमारे बाद की तुमारे ड्यूटी